प्रिय विद्यार्थियों, आज हम आरेखों का प्रथम प्रकार एक विमीय आरेख का अध्ययन करेंगे। उसका भी सबसे पहला आरेख सरल दंड आरेख है। एक विमीय आरेख में सिर्फ एक ही माप होता है। इसमें सरल दंड आरेख में हम इसको या ऊंचाई या लंबाई मान सकते हैं। तो इसके डेटा इस प्रकार हैं। भारत में लिंग अनुपात 1901 से 2001, तो पहला वर्ष लिख लेते हैं एक खाने में और दूसरे में 1000 पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। तो लिंग अनुपात यही कहलाता है कि 1000 पुरुषों पर कितनी स्त्रियां हैं। 1901 में नौ सौ बहत्तर, उन्नीस सौ ग्यारह में नौ सौ चौंसठ, उन्नीस सौ इक्कीस में नौ सौ पचास, पचपन, उन्नीस सौ इकतीस में नौ सौ पचास, उन्नीस सौ इकतालीस में नौ सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन में नौ सौ छियालीस, उन्नीस सौ इकसठ में नौ सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इकहत्तर में नौ सौ तीस, उन्नीस सौ इक्यासी में नौ सौ पैंतीस, उन्नीस सौ इक्यानवे में नौ सौ सत्ताईस, दो हज़ार एक में नौ सौ तैंतीस। अब सबसे पहले जो अपने पास आंकड़े हैं इनमें से अपन पैमाना लेंगे। तो अपने पास जो डेटा है वो 920 से लगा करके नौ सौ बहत्तर तक है। तो अपन इनमें देखें अपना पैमाना क्या उचित रहेगा। तो हमने एक सेंटीमीटर बराबर 10 फीमेल मान ली। तो अब यहाँ दूसरा बिंदु सबसे बड़ा सोचने का यह है कि अपने पास जो डेटा है वो 920 से शुरू होकर नौ सौ बहत्तर तक है, अर्थात जीरो से लगा करके 920 तक कोई डेटा नहीं है। तो हम अगर एक सीमा तक डेटा नहीं हो और उसके बाद लगातार डेटा रहते हैं तो हम जीरो से उस सीमा पर सीधे पहुंच जाते हैं और एक किंक बना देते हैं। जो इस आरेख में देखिए, मैं जीरो से 910 पर गया एक सेंटीमीटर, तो जीरो से 910 के बीच में एक लाइन कट की जाती है और उस पर ये आधी लाइन बनाई जाती है, इसको किंक कहते हैं। इसके बाद 920 एक सेंटीमीटर बाद फिर 930, 940, 950, 960, 970, 980 और 990। इस तरफ अपन फीमेल पर वन थाउज़ेंड मेल लिख देते हैं, ये लिंगानुपात है। अब अपने को दंड बनाने हैं, तो इसके लिए भी अपने को सबसे पहले अगर इसमें सिर्फ ऊंचाई माप के अनुसार होगी या लंबाई माप के अनुसार होगी, इसकी मोटाई या चौड़ाई माप के अनुसार नहीं है। तो हम अपनी सीट के अनुसार अगर हमारे दंड इस पूरी सीट में आराम से बन जाएं तो उस तरह की मोटाई निर्धारित कर लेते हैं। वह एक दंड से दूसरे दंड के बीच की दूरी भी अपन समान रहे, वह भी अपने को स्वयं ही निर्धारित करने हैं, इसके लिए कोई पैमाना नहीं होता है। तो हमने कर लिया, एक दंड से दूसरे दंड के बीच में एक सेंटीमीटर का गैप रहेगा और एक दंड की मोटाई मान लो अपनी एक सेंटीमीटर रहेगी। अब बनाने से पहले जैसे अपने दंड टेढ़े मेढ़े नहीं बने, इसके लिए जितने भी दंड अपने को बनाने हैं उतने बिंदु अपन नीचे लाइन पर लगा दें। जितना गैप रखना है वो बिंदु भी सतत लगाते चलें। उसी अनुसार ऊपर की तरफ भी अपन उतने ही बिंदु लगा लें, जिससे जब अपन दंड बनाएंगे तो वो सीधे रहेंगे, टेढ़े मेढ़े नहीं बनेंगे। अब 1901 में जो अपना सेक्स रेशियो है वो नौ सौ बहत्तर है। अपने स्केल लिया, सीधा ही है 970 तक, उसके बाद दो और ज़्यादा है नौ सौ बहत्तर। यहाँ एक मिलीमीटर बराबर एक फीमेल है, तो इसके बाद 970 के बाद दो मिलीमीटर की और ऊंचाई ऊपर हो जाएगी और अपना नौ सौ बहत्तर बन गया और नीचे 1901 लिख दिया। इसके बाद 1911, यहाँ जो सेक्स रेशो है वो नौ सौ चौंसठ है। अपना वही स्केल लिया और जीरो से अपने को पता है कि भाई ये 910, 20, 30, 40, 50, 60 और चौंसठ है, तो 6.4 मिलीमीटर नीचे से नापा और अपन ने अंकित कर दिया। फिर 1921, इसमें सेक्स रेशियो 955 है, तो फिर वही एक सेंटीमीटर का गैप लिया और साढ़े पाँच सेंटीमीटर की अपन ने लाइन खींच दी और अपना दंड बन गया। 1931 में 950 है, तो यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर की लाइन आ गई और अपना बन गया। इसी प्रकार 1941 में 945 है, यहाँ साढ़े चार सेंटीमीटर की लाइन बनेगी और अपना दंड बन जाएगा। उन्नीस सौ इक्यावन में नौ सौ छियालीस है, तो ये चार दशमलव छः सेंटीमीटर की लाइन हो जाएगी।
इसी प्रकार उन्नीस सौ इकहत्तर में 930 है सेक्स रेशो तो अपनी आधार रेखा से तीन सेंटीमीटर की लाइन हो जाएगी। पुनः आगे उन्नीस सौ इक्यासी में 935 है, इसमें साढ़े तीन सेंटीमीटर की लाइन हो जाएगी और अपना दंड बन जाएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में नौ सौ सत्ताईस है तो इसमें दो दशमलव सात सेंटीमीटर की लाइन हो जाएगी और ये अपना दंड बन गया। और 2001 में सेक्स रेशियो 933 है तो नीचे से तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर की लाइन खींची और अपना दंड तैयार होगा। तो ये बहुत सरल आरेख है, इसमें कोई ज़्यादा गुना भाग है ही नहीं। बस आपको इतना सोचना रहता है कि अपने डेटा कहाँ से शुरू हैं और कहाँ समाप्त हैं और मैं मेरा पैमाना उसी के अनुसार लें। ये ज़रूर रहे कि भाई मेरा ये दंड सीधे रहें तो इसके लिए दोनों तरफ अपन लाइन खींच लेते हैं, बाद में ऊपर की लाइन मिटा देते हैं पेंसिल से, जिससे टेढ़े मेढ़े नहीं बनते हैं। तो ये अपना आप अपनी इसकी एक सीट भी बना लेंगे घर जा कर के। धन्यवाद।
तो वो जिनके उनके अंडर में था वो भी है।
हम्म।
वो मेरे अंडर में आना चाहता है तो मना कर दिया मैंने एक बार।
भाई मैडम ने सारा नंबर ये लिया।